Hi everyone, welcome back to learning trivia. This is Raveena Vashisht और आज का वीडियो जो है उसमें मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कल जो Computer का एग्ज़ाम हुआ है, यानी कि sanganak का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जो Statistics और Economics का जो पेपर था उसकी आंसर की मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने अपने चैनल पर जीके, मैथ्स और Computer की जो आंसर की है उसके भी क्वेश्चंस अपलोड कर दिए हैं, आप जाकर उसे चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें आप लोगों से पूछा गया था कि एक परिवार के विभिन्न मदों पर खर्च को आरेख द्वारा अगर बताना है तो वो कौन सा चार्ट होगा, तो इसका राइट आंसर होगा पाई चार्ट। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आप लोगों से पूछा गया था कि केंद्र में बहुउद्देशीय सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण मुख्य रूप से किसके द्वारा आयोजित किए जाते हैं, तो इसका आंसर होगा एनएसएसओ यानी कि राष्ट्रीय प्रतिनिधित्व सर्वेक्षण कार्यालय द्वारा। उसके बाद में जो क्वेश्चन नंबर 33 है उसमें पूछा गया था कि कौन सा अराजकीय सांख्यिकी संगठन है, तो इसका आंसर होगा भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान नई दिल्ली। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया था अवशिष्ट रीति निम्न के मापन में प्रयोग की जाती है, तो इसका आंसर होगा चक्रीय विचरण यानी कि साइक्लिक फ्लक्चुएशन इसका सही आंसर होगा। उसके बाद में अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था कि शिशु मृत्यु दर निम्न का अनुपात है, तो इसका आंसर होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी, जिसमें एक वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृतक संख्या वाला आंसर ऑप्शन सही होगा, एक माह से कम वाले आयु इसमें नहीं आएगा। नेक्स्ट पूछा गया था लेस्पेयर और पाशे के सूत्र के बारे में, तो उसमें ऊपर की ओर और नीचे की ओर यानी कि option number C. Next question में आप लोग रिलेटेड था एनआरआर से, और इसमें आप लोगों से पूछा गया था कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो मैं आप लोगों को बता दूं ये सारे ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं, यानी कि option number D will be the right answer. फिर उसके बाद में 1949 में जो चेयरमैन ऑफ नेशनल इनकम थे उनके बारे में पूछा गया था, तो वो होगा option number B PC Mahalanobis. Next question number है 39, इसमें आप लोगों से पूछा गया था समंकों का माध्य, माध्यिका और बहुलक दिया गया था, तो प्रतिनिधित्व आप लोगों को बताना था, तो इसका होगा धनात्मक वैषमयिता बंटन। नेक्स्ट पूछा गया था कि कौन सा सीएसओ का ईयरली पब्लिकेशन नहीं है, तो इसका आंसर होगा ए और बी दोनों, यानी कि स्टैटिस्टिकल एब्स्ट्रैक्ट ऑफ इंडिया और estimates of national income. Next question जो है उसमें आप लोगों से पूछा गया था कि ज्यामितिक माध्य के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो इसमें आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यह उपचाओं की अन्य बीजगणितीय विवेचन के लिए उपयुक्त नहीं है। फिर उसके बाद में संख्याओं का प्रसरण पूछा था, तो इसका होगा option number B N square minus one upon twelve. Next जो क्वेश्चन है उसमें 3 सालों का मूविंग एवरेज पूछा था, तो इसका ऑप्शन भी ऑप्शन नंबर डी होगा 19, 25, 31 और 43 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 44 की अगर हम बात करें तो एक्स और वाई वेरिएबल दिए हुए थे और आप लोगों से पूछा गया था कि एक्स और वाई की वैल्यू क्या होगी, तो इसका आंसर 4 और 7 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन पूछा गया था जिसका सही आंसर होगा वन अपॉइंट सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद में डॉब्रिश बाउले प्राइस इंडेक्स का क्वेश्चन था जिसका सही आंसर होगा arithmetic mean of Laspeyres and Paasche's index formula. Next जो क्वेश्चन था उसमें आप लोगों से पूछा गया था कि स्टैंडर्ड लिविंग क्या होगा, तो इसका आंसर होगा fifteen hundred rupees per month. Question number forty eight की अगर हम बात करें तो आप इसमें ध्यान से आप लोगों को करना है, इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा जिसमें A C upon B D R और ब्रैकेट में एक्स और वाई जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर इसका होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का जो स्टेटमेंट आपसे पूछा गया था कि कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो इसमें क्वेश्चन नंबर डी जो है वो रॉन्ग है। यदि शुद्ध प्रजनन दर का मान एक से अधिक हो तो जनसंख्या घटते क्रम की ओर अग्रसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की अगर हम बात करें तो फिफ्टी में जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही होगा, यानी कि twenty point six plus six point seven two x ये वाई का मान होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की अगर हम बात करें तो इसका होगा, आपसे पूछा गया था कि परिणाम अच्छे नहीं देगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि मौसमी विचलनों के मापन के लिए निम्न में से किस माप में दिए हुए समंकों का तुलनात्मक रूप से कम उपयोग होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा, श्रृंखला मूल्यानुपात विधि यानी कि लिंक रिलेटिव मेथड। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है जिसका पूछा गया था कि दो श्रेणियों की संगतता की तुलना करने के लिए सबसे उपयुक्त माप होगा, तो इसका होगा विचलन गुणांक यानी कि option number A. Question number fifty four की अगर हम बात करें तो कृषि जनगणना का मुख्य उद्देश्य पूछा गया था जिसका उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है जिसमें स्थावर जनसंख्या को स्थावर कहा जाएगा ये पूछा गया था, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए और बी यानी कि करेक्ट ऑप्शन होगा सी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स की अगर हम बात करें तो दो आप लोगों को इक्वेशन दी हुई थी जिसमें y का मान पूछा था, तो इसमें बताना था कि रेखा का जो ढलान है वो नकारात्मक होगा कि इसमें कौन सा कथन सही है, ये आप लोगों से पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन की अगर बात करें तो इसमें पूछा, इसमें भी सेम क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, तो आप लोगों को बताना था कि सहसंबंध गुणांक दोनों प्रतिगमन गुणांकों का समांतर माध्य होता है, ये स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट पूछा गया था कि खंडित बंटन खंडित बंटन के लिए पृथुशीर्षत्व बी टू का मान क्या होगा, तो उसमें होगा एक से अधिक होता है, पॉजिटिव एक से अधिक। उसके बाद में पूछा गया था बी एक्स वाई और बी वाई एक्स दो रिग्रेशन है और उसमें बी वाई एक्स और बी एक्स वाई क्या होगा, तो इसका आंसर जो होगा ये भी होगा positive greater than one. Next जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, इसमें आप लोगों से पूछा गया था कि ऋणात्मक वैषम्य है, तो आप लोगों को बताना था कि Q one plus Q three is less than two Q two, यानी कि option number B correct answer होगा। उसके बाद में पेपर करेंसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था जिसमें आप लोगों को रॉन्ग स्टेटमेंट चूज करना था, तो क्वेश्चन सॉरी ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट होगा, यानी कि कागजी मुद्रा के प्रयोग असीमित मात्रा में आप कर सकते हैं, ये इसका रॉन्ग स्टेटमेंट है। कांकरेज ब्रीड के बारे में पूछा गया था तो ये जालौर होगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद में पूर्ति वक्र का भाग है, तो आप बताएंगे कि सीमांत लागत वक्र का पूर्ति वक्र भाग होता है। उसके बाद में बताना था कि राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड का गठन किन दो संस्थाओं का विलय करके किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा राजस्थान राज्य ऊर्जा निगम लिमिटेड और राजस्थान ऊर्जा विकास एजेंसी। क्वेश्चन नंबर 65 का आंसर होगा, आप लोगों को पूछा गया था कि कौन सी एक पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म के अल्पकालीन संतुलन के लिए द्वितीय क्रम की शर्त है, तो आपको बताना था कि एमसी का ढाल कम होगा एमआर के ढाल से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। फिर फाइव ईयर प्लान से रिलेटेड क्वेश्चन था जिसमें आप लोगों को आंसर जो है वो पांचवी पंचवर्षीय योजना इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 67 जो था वो डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन के स्टैब्लिशमेंट ईयर से रिलेटेड था, जिसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, जिसमें फर्स्ट का आंसर फोर दिया हुआ है, वो वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें सिक्सटी एट की, तो इसमें एग्रीकल्चर सेंसस 2015-16 के अकॉर्डिंग पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 76.55 लैक्स। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि कौन रोलिंग प्लान के गवर्नर थे, तो इसमें जो आंसर होगा गुन्नार मिर्डल, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर सेवेंटी जो है लास्ट, वो है which of the following is not a cause of rightward shift of a demand curve, तो इसका करेक्ट आंसर होगा निकृष्ट वस्तु के लिए उपभोक्ता की आय में वृद्धि। तो यहाँ आप लोगों के स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस समाप्त होते हैं। I hope आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे आगे आने वाले वीडियोज़ के लिए, और thank you so much for watching the video.